कहते हैं इश्क की कोई जुबा नहीं होती लेकिन इश्क जब बेरहम हो जाए तो इससे आप क्या कहेंगे उत्य प्रिदेश के गॉंड़ा जिले से बेरहम इश्क का एक ऐसा ही दर्दनाक वाक्या साम रहा है यहां एक लड़की के साथ महपत फिर शादी और फिर ऐसा उसे ध घर से भाग कर कोट मैरेज कर ली युवक की मा को जब इस बात की जानकारी होई तो उसके कहने पर युवक अपनी पत्नी को लेकर घर पहुचा और फिर दोनों परिवार के साथ रहने लगे इस दुरान पत्नी और मा में छोटी शोटी बातों पर लड़ाई होने लगी जिस फरार हो गया अब महीला गंबीर हालत में जिला महीला अस्पताल में भरती है और नियाय की गुहार लगा रही है पुलिस ने पिरित महीला की शिकायत पर मुकदमत दर्स कर लिया है दरसल आरोपी युवा घ्यान चंदर ने करीब 9 महीने पहले पंजाब के लक्षमी नगर क रहने वाली नेहा कोर से शादी कर लिए और लोधियारा शहर में ही रहने लेगा ज्यान चंदर एक प्राइवेट कंपिूटर सेंटर में नुखरी करता था और क्याई सालों तक ज्याने चंदर और नेहा दोनों साथ में पढ़िवी थी फिर दोनों के बीच प्रेम अस्पताल में भरती नेहक और पुलिस को बताया कि छोड़ी बातों को लिकर उसका सास के साथ जगड़ा हुआ करता था जिसकी वजह से उसका पती उसके साथ जम कर पिटाई करता था जिससे परिशान हो कर उसने घर में मिट्टी का तेल डाल कर आत्महत्या करने का भी प्रया कुछ लोगों ने देखा तो इलाज के लिए जिला महिला स्वताल में उसे भरती कराया जब इस बारे में नेहा से बात की गई तो उसने बताया कि उसने अपने घर वालों से विरोध कर उससे शादी रचाई थी उसके पिता शादी के खिलाब थे शादी करने के बाद वह अला दबाकर हत्य करने की कोशिश भी की थी और अब उसे ट्रेन से फैक दिया अब वह चाहती है कि उसके पती को सक्त से सक्त सजा मिले किया रहा था उसके साथ मार्टी पीट की जा रही थी और आज ट्रेंज से घर जाते समय नवाब गंछ चे त्न में महिला के साथ मार्टी करते हुए उसे चलती ट्रेंज से नीचे गिरा दिया गया इस सुचना पर थाना नवाब गन्ज में सुसंकत धराओं में अभ्योग पंजकित किया गया है सिग्री अभ्योग्त की ग्रपतारी करते हुए अन्य विदिक कारवाई की जाएगी